जय हिंद दोस्तों, कुछ दिनों से deepfake technology काफ़ी न्यूज में है। दरअसल चाइना इससे लड़ने के लिए अपने यहाँ एक नए पॉलिसी को इंट्रोड्यूस किया है। तो आज इसी विषय पर बात करेंगे कि deepfake technology क्या होता है, कैसे काम करता है, इसके एप्लीकेशन क्या है, नुकसान क्या है, साथ ही इससे लड़ने के लिए विभिन्न देशों ने क्या कानून बनाए हैं, भारत में इसके लिए क्या कानून है। क्योंकि आपने देखा होगा कि हमारे देश में भी इस तकनीक का खूब गलत इस्तेमाल किया जा रहा है। आए दिन आप देखते हैं कि किसी सेलिब्रिटी के इमेज या वीडियो को किसी गलत कंटेंट के साथ मर्ज करके मीम बना दिया जाता है। कई बार तो कई राजनेताओं और पत्रकारों के छवि को इस प्रकार से धूमिल करने की कोशिश की जाती है। अच्छा, अभी कुछ दिन पहले सोशल मीडिया पर रशियन प्रेसिडेंट vladimir putin का एक वीडियो वायरल हो रहा था और ये दावा किया जा रहा था कि ये जो रियल putin है ना, वो मर चुके हैं और इस समय जो व्यक्ति क्रेमलिन में बैठकर भाषण दे रहा है वो vladimir putin का हमशक्ल है। अब ये कितना सच है, इस वीडियो में कितनी सच्चाई है, deepfake technology का कितना हद तक गलत इस्तेमाल किया जा सकता है, तमाम बातों को समझने का प्रयास करेंगे। बस आप इस छोटे से वीडियो में बने रहिए, इससे जुड़े सभी तथ्यों को हम आसान भाषा में समझने का प्रयास करेंगे। आइए इसे बेसिक से समझते हैं। देखिए, deepfake दो शब्दों से मिलकर बना है, deeplearning और फेक। इसका साधारण शब्दों में अर्थ है कृत्रिम मीडिया जो झूठा हो। इस तकनीक में एक शक्तिशाली कंप्यूटर का उपयोग करके किसी इमेज, वीडियो या ऑडियो इत्यादि में हेरफेर किया जा सकता है, जिसमें आमतौर पर किसी मौजूदा इमेज या वीडियो में एक व्यक्ति की जगह किसी दूसरे व्यक्ति को लगा दिया जाता है। खास बात है कि ये कंटेंट दिखने में इतने रियलिस्टिक लगते हैं कि उनमें अंतर करना काफ़ी कठिन हो जाता है। इसका उपयोग मुख्य रूप से फर्जी खबर बनाने में, कोई अवैध काम करने में, किसी व्यक्ति की छवि खराब करने में या किसी प्रकार के वित्तीय धोखाधड़ी करने में किया जा सकता है। हालांकि ये तकनीक ज़्यादा पुराना नहीं है, क्योंकि इस शब्द की उत्पत्ति 2017 में हुई थी। दरअसल एक यूजर रेडिट नाम के वेबसाइट पर अश्लील कंटेंट को पोस्ट कर रहा था। इसके लिए उस यूजर ने गूगल की ओपन सोर्स deeplearning तकनीक में हेरफेर किया और बहुत सारे सेलिब्रिटी के पोर्न कंटेंट बनाकर पोस्ट करने शुरू कर दिए। बाद में यह तकनीक लोगों को बृहद स्तर पर टारगेट करने की टूल बन गई। वैसे खास बात है कि इस यूजर ने जिस नाम से अपना अकाउंट बनाया था, उस अकाउंट का नाम deepfake था। तब से यह शब्द चर्चा में आ गया। आइए समझते हैं कि यह तकनीक काम कैसे करता है। सबसे पहले हम जिस व्यक्ति का deepfake कंटेंट बनाना चाहते हैं उसके लिए सोर्स और टारगेट पर्सन का पर्याप्त डेटा कलेक्ट करना होता है। फिर सोर्स जो कहना चाहता है या जो एक्ट करना चाहता है उसके क्लिप को बड़े सफाई से तैयार किया जाता है। इसके बाद deeplearning के माध्यम से, हालांकि अब और बेहतर रिजल्ट के लिए लोग artificial intelligence का प्रयोग करते हैं ताकि वीडियो एकदम रियलिस्टिक प्रतीत हो। खैर, इसके बाद तैयार सोर्स कंटेंट को टारगेट पर्सन के कंटेंट के साथ मर्ज कराया जाता है, जिसके लिए कई स्टेज होते हैं, जैसे कि face swapping, facial manipulation, lip sync, audio merge और भी बहुत तरह के इफेक्ट्स ऐड करके deepfake कंटेंट को तैयार कर लिया जाता है। और फाइनल रिजल्ट इतना रियलिस्टिक होता है कि आप पहली नज़र में तो बिल्कुल भी नहीं पकड़ सकते हैं कि ये कंटेंट फेक है।
आइए इसके लिए मैं चाहूँगा कि आप इस वीडियो को देखकर समझने की कोशिश कीजिए। देखिए, नीचे वाला व्यक्ति एक सोर्स पर्सन है और इसने इस तकनीक का इस्तेमाल करके कैसे ऊपर वाले टारगेट पर्सन को एकदम हूबहू कॉपी कर दिया है।
I am not Morgan Freeman, and what you see is not real. Well, at least in contemporary terms, it is not.
उम्मीद है आप ऊपर वाले व्यक्ति को जरूर जानते होंगे।
What if I were to tell you that I am not even a human being?
ये अमेरिका के बहुत ही प्रतिष्ठित एक्टर morgan freeman है और इस व्यक्ति ने कैसे इस तकनीक का उपयोग करते हुए इन्हें टारगेट कर लिया है।
Would you believe me? What is your perception of reality? Is it the ability to capture, process,
अब बात करते हैं putin साहब के उस वीडियो के बारे में जिसमें दावा किया जा रहा था कि वो मर चुके हैं। देखिए, वो वीडियो भी deepfake technology का इस्तेमाल करके स्प्रेड किया गया था। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि putin मर चुके हैं। देखिए, ये बात भी सच है कि शक्तिशाली देश अपने प्रेसिडेंट या प्राइम मिनिस्टर के हमशक्ल को एकदम वैसे ही ट्रेंड करके रखते हैं ताकि किसी भी आपात स्थिति में सिचुएशन को थोड़ी देर तक संभाल के रखा जा सके। और ये कोई नई बात नहीं है, ये राजा महाराजा के ज़माने से चले आ रहा है। लेकिन ये बात बिल्कुल भी आधारहीन है कि putin मर चुके हैं। तो आप समझ पा रहे होंगे कि इस तकनीक का इस्तेमाल किस हद तक लोगों को टारगेट करने के लिए किया जा सकता है। इस टेक्नोलॉजी के एप्लीकेशन क्या क्या हैं, आइए इसे समझ लेते हैं। सीधी सी बात है कि इस तकनीक का उपयोग ब्लैकमेल कंटेंट जनरेट करने के लिए किया जा सकता है, जो पीड़ित को गलत तरीके से दोषी साबित कर सकता है। इसके बाद है पोर्नोग्राफी। देखिए, इस तकनीक का इस्तेमाल करके बहुत सारे सेलिब्रिटी और सम्मानित महिलाओं के पोर्न कंटेंट बनाए गए हैं और उनकी छवि खराब करने की कोशिश की गई है। एक सर्वे के मुताबिक रेडिट पर जो सेलिब्रिटियों के पोर्न कंटेंट डाले गए थे उनमें लगभग पंचानवे प्रतिशत इस तकनीक का इस्तेमाल करके बनाए गए थे। ध्यान दीजिएगा, ये सारी जानकारी मैं आपको विकीपीडिया के माध्यम से बता रहा हूँ। आगे है पॉलिटिक्स। देखिए, अतीत में बहुत सारे जाने माने राजनेताओं को इस तकनीक का इस्तेमाल करते हुए गलत तरीके से पेश करने की कोशिश की गई है। आपने भी इस तरह के कई वीडियो को देखा होगा जिसमें डोनाल्ड ट्रंप गाना गा रहे हैं, शेरो शायरी कर रहे हैं। एक बार तो ट्रंप को अमेरिका में रहने वाले ब्लैक कम्युनिटी को लेकर मजाक उड़ाते हुए दिखाया गया था। वह सब इसी तकनीक का इस्तेमाल करके बनाया गया था। हालाँकि बाद में उस अपराधी को पकड़ लिया गया था जिसने इस वीडियो को बनाया था। वैसे आप समझ पा रहे होंगे कि इस तकनीक का इस्तेमाल किस हद तक किया जा सकता है। हालाँकि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि इसके केवल और केवल नुकसान ही है। इसका इस्तेमाल एक्टिंग की दुनिया में भी खूब किया जा रहा है। हम जो हॉलीवुड की फिल्में या भारत में बनने वाली फिल्मों को देखते हैं ना, उसमें बहुत सारे स्टंट वाले सीन कोई और करते हैं, या फिल्मों में जो इतनी फिट बॉडी दिखती है ना, वो सब इस तकनीक का इस्तेमाल करके किया जाता है। यहाँ तक कि जो सुपर हीरो वाले फिल्में होती हैं, जैसे कि हल्क, अवतार, किंग कॉन्ग वगैरह, जो स्पेकुलेशन पर आधारित होती हैं, उन सब में इस तकनीक का खूब इस्तेमाल किया जा रहा है। इन सब के अलावा इंटरनेट की दुनिया में सोशल मीडिया कंटेंट बनाने में, किसी व्यक्ति का मीम बनाने में, कला के क्षेत्र इत्यादि में deepfake technology को बढ़ चढ़कर इस्तेमाल किया जा रहा है। ऐसे में अब सवाल है कि क्या इसे ऐसे ही छोड़ देना चाहिए या फिर इसके लिए देश में एक प्रॉपर कानून होने चाहिए। ये मेंस परीक्षा में आपसे पूछा जा सकता है। साथ ही क्या हमारे देश में इसके लिए कोई कानून है? आइए इसे संक्षिप्त में समझ लेते हैं।
देखिए, चाइना इसके लिए नए नियम बना रहा है कि डीप सिंथेसिस सेवा प्रदाता और उपयोगकर्ताओं को यह सुनिश्चित करने की आवश्यकता है कि ऐसे कंटेंट और उनके स्रोत को पहचान कर तुरंत उसका पता लगाया जा सके। इसके बाद यूरोपियन यूनियन के पास इससे निपटने के लिए एक अपडेटेड कोड ऑफ प्रैक्टिस है, जिसके तहत ऐसे कंटेंट फैलाने वाले यूजर और कंपनी दोनों पर जुर्माना तथा दंड देने का प्रावधान है। ये समय के साथ साथ इसे अपडेट करते रहते हैं। इसके बाद है यूएस। यहाँ deepfake तकनीक का मुकाबला करने के लिए डिपार्टमेंट ऑफ होमलैंड सिक्योरिटी की सहायता के लिए deepfake task force act introduce किए गए हैं, ताकि ऐसी किसी भी गतिविधि पर कड़ी नजर रखी जा सके। अब बात करते हैं अपने देश की। देखिए, आपको बड़ा अजीब लगेगा कि अभी तक हमारे देश में deepfake तकनीक के इस्तेमाल के खिलाफ कोई भी कानून नहीं है। हालांकि ये बहुत ही सेंसिटिव साइबर क्राइम है। आजकल तो हमारे यहाँ की वेब सीरीज या मूवी में न्यूडिटी, गालियाँ या तरह तरह के गलत सीन फिल्माए जाते हैं, जो सामान्यतः आप पूरे परिवार के साथ बैठकर नहीं देख सकते हैं। बाकी आप सब इसके बारे में क्या सोचते हैं? क्या इसके लिए संसद से एक कड़े कानून की जरूरत है या फिर सेंसर बोर्ड को खुद इस पर एक्शन लेने चाहिए? कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए, आपकी राय अपेक्षित है। वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके हमारा सपोर्ट जरूर कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। आपका दिन शुभ हो, धन्यवाद।